आज दोपहर दो बजे की खबरों में आपका स्वागत है। इस खबर में आंगनवाड़ी बहनें, मिनी आंगनवाड़ी, मुख्य आंगनवाड़ी आप सभी के लिए खबरें हैं, तो प्लीज़ वीडियो को देखते रहें। इस खबरों में आप देखेंगे कि प्री प्राइमरी स्कूल की तर्ज पर चलेंगे आंगनवाड़ी केंद्र, ये टाइटल इसका हुआ। तो यहाँ पे पूरी जानकारी मैं आपको देने वाली हूँ, तो वीडियो को देखते रहें, पूरा देखें। आंगनवाड़ी केंद्रों पे डाई ड्राई राशन वितरण में जो अव्यवस्था को लेकर बर्तन लेकर पहुँच रहे हैं जो लाभार्थी, उनके में दाल, गेहूँ और चावल की खाना पूर्ति जो कर रहे हैं, उसमें से गेहूँ और चावल सिर्फ वितरण किया जा रहा है, दाल गायब हो चुका है। तो आइए विस्तार से इस जान लेते हैं इस खबर को। तो ये खबर है जागरण संवाददाता एटा। भले ही आंगनवाड़ी केंद्रों के लिए पोषाहार वितरण की पुरानी व्यवस्था बंद हो चुकी है और अब नए ड्राई राशन वितरण प्रयास चल रहे हैं। इसमें अब व्यवस्थाओं का हाल यह है कि लाभार्थियों के लिए सिर्फ गेहूं और चावल मिला है, दाल की व्यवस्था नहीं हो पाई है। दूध और घी वितरण की बात अभी दूर है। ड्राई राशन की पैकिंग व्यवस्था भी नहीं हो सकी है। लाभार्थी बर्तन लेकर राशन पा रहे हैं। सितंबर से ही शासन द्वारा आंगनवाड़ी केंद्रों पर पंजीरी तथा अन्य तरह के पोषण खाद्यान्न की व्यवस्था बंद कर दी गई है। एक नवंबर से जनपद में पोषाहार के बजाय अनुपूरक अनुपूरक पोषाहार के तहत ड्राई राशन स्वयं सहायता समूह द्वारा वितरित किया जाना था। ड्राई राशन के तहत आंगनवाड़ी बच्चों और महिलाओं को गेहूं, चावल के के अलावा देसी घी और मिल्क पाउडर भी नहीं व्यवस्था में शामिल किया गया। इधर जिले में आपाधापी के मध्य हुई शुरू हुई योजना अभी भी औपचारिक नजर आ रही है। स्वयं सहायता समूह के माध्यम से आंगनवाड़ी केंद्रों को लाभार्थियों के लिए अलग अलग रंगों की पैकिंग खाद्यान्न मुहैया कराया जाना था। वहाँ स्थिति यह है कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को खुद डीलरों के यहाँ दौड़कर गेहूं और चावल उठाना पड़ रहा है। ड्राई राशन के उठान को लेकर कार्यकर्ताओं को कोई भी वजह मुहैया नहीं कराया गया है। उधर लाभार्थियों की संख्या के सापेक्ष ड्राई राशन कम मात्रा में भी दिए जाने की शिकायत सामने आ रही है। समस्या यह है कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ता खुद राशन उठान के बाद लाभार्थियों की पैकिंग कर वितरण की जिम्मेदारी व्यवस्था को हटाकर कर रही हैं। पैकिंग के लिए कुछ भी उपलब्ध नहीं कराया गया। ऐसे में निजी खर्चे से पैकिंग करनी पड़ रही है। वितरण के लिए दाल या अन्य वस्तुएं भी, भी प्राप्त नहीं हो सकी है। कई आंगनवाड़ी कार्यकर्ता लाभार्थियों से ही बर्तन मंगाकर ड्राई राशन बांटने को मजबूर हैं।
अगली खबर, बेसिक से लेकर उच्च शिक्षा की एक रिपोर्ट तैयार किया गया है। तो ये खबर निकल के आ रही है राज्य मुख्यालय प्रमुख संवाददाता। इसमें जो है उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा ने कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के 2020 क्रियान्वयन के लिए बेसिक, माध्यमिक, प्राविधिक, व्यावसायिक व उच्च शिक्षा की विभाग एक सम्मिलित रिपोर्ट तैयार ली जाए। डॉक्टर शर्मा रणनीति राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 क्रियान्वयन के गठित के टास्क फोर्स की बैठक की अध्यक्षता कर रहे थे। उन्होंने विभिन्न विभागों की स्टीयरिंग कमेटी द्वारा किए गए प्रस्तुतिकरण व विस्तार से चर्चा की है। बाल विकास एवं पुष्टा विभाग पुष्टाहार विभाग की निदेशक डॉक्टर सारिका मोहन का भी प्री प्राइमरी एजुकेशन पर प्रस्तुतिकरण भी देखा। बैठक में महिला कल्याण व बाल विकास विभाग की अपर मुख्य सचिव राधा चौहान ने कहा कि आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री और शिक्षक के द्वारा आंगनवाड़ी में आने वाले बच्चों को शिक्षा से जोड़ने के लिए प्रेरित किया जा सकता है। उन्होंने छात्रों के सशक्तिकरण के लिए एकीकृत पुनर्जागरण नवाचार के लिए एक बनी वेबसाइट यू राइज वेबसाइट के बारे में जानकारी देते हुए कहा कि न्यू राइज के द्वारा, यू राइज के द्वारा छात्रों को एक ही जगह उनके कौशल प्रशिक्षण, आईटीआई डिप्लोमा व डिग्री मिलती है। यह एक पूर्व पारदर्शी व्यवस्था है। आइए और अगली खबर जान लेते हैं। <clears throat> आइए अब अगली खबर विस्तार से जान लेते हैं कि प्री प्राइमरी स्कूल की तर्ज पर चलेंगे आंगनवाड़ी केंद्र। आजमगढ़ नई शिक्षा नीति के तहत जिले भर की आंगनवाड़ी केंद्रों को बच्चों को पुष्टाहार ही नहीं बल्कि उन्हें शिक्षा भी दी जाएगी। अब इन केंद्रों को प्री प्राइमरी कक्षाओं का संचालन कराया जाएगा। बच्चों को यूनिफॉर्म से लेकर फाइल पुस्तकें उपलब्ध कराने के साथ साथ मिड डे मील का भी वितरण किया जाएगा। इसकी व्यवस्था बेसिक शिक्षा विभाग कराएगा। इतना ही नहीं, प्रशिक्षण के लिए केंद्र भी तय किए जाएंगे और वहां पर प्रशिक्षण के लिए रिसोर्स पर्सन चिन्हित किए जाएंगे, जिन्हें जिन्हें प्रशिक्षण देते हुए पहले ट्रेड किया जाएगा, फिर वहीं प्रशिक्षण बीआरसी पर आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को चार दिवसीय दिवस सी फेस टू फेस प्रशिक्षण देंगे। जिले में कुल चार हज़ार नौ सौ उनतालीस आंगनवाड़ी केंद्र हैं। इसके अलावा छः सौ उनचास मिनी आंगनवाड़ी केंद्र हैं। पाँच और के करीब आंगनवाड़ी कार्यकर्ता भी कार्यरत हैं। प्री प्राइमरी की पढ़ाई के लिए इसी माह में प्रशिक्षण शुरू होगा। दसवीं पास कार्यकर्ता को ही प्रशिक्षण दिया जाएगा। इसमें यहाँ पे ये साफ साफ लिखा हुआ है कि प्री प्राइमरी की पढ़ाई आंगनवाड़ी में कराई जाएगी, जिससे शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार होगा। इसके लिए ब्लॉक स्तर पर रिसोर्स पर्सन चुने जाएंगे, वो प्रशिक्षण देने के बाद बीआरसी पर प्रशिक्षण देंगे।
हालांकि अभी तक बेसिक शिक्षा विभाग के पास कोई आंकड़ा नहीं है कि जिले में कुल कितनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं, उनमें कितनी हाई स्कूल पास है। विभाग के माने तो पहले ब्लॉक स्तर पर रिसोर्स पर्सन चुने गए हैं, रिसोर्स पर्सन चुने जाएंगे जो प्रशिक्षण लेने के बाद बीआरसी पर प्रशिक्षण देंगे। इनमें दो मुख्य सेविका और एक एक आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और एक एक आरपी शामिल होगा। इसमें वही कार्यकर्त्री चुनी जाएंगी जो दसवीं पास हों और स्मार्टफोन का इस्तेमाल करना जानती हों। देखिए यहाँ पे खबर आप ध्यान से सुन लीजिए कि मतलब प्रशिक्षण उन आंगनवाड़ियों को प्रशिक्षण के लिए चुना जाएगा जो जो दसवीं पास हो और स्मार्टफोन का इस्तेमाल करना भी जानती हो, विभाग के कार्य विभाग के कार्यक्रम में सक्रिय रहती हो। जो आंगनवाड़ी जिन कार्यकर्ताओं ने विभाग प्रशिक्षण प्राप्त किए हो या फिर प्रशिक्षण दिया गया हो उन्हें वरीयता ही उन्हें ही वरीयता दी जाएगी। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि उन्हीं आंगनवाड़ियों को प्रशिक्षण दिया जाएगा जो विभागीय प्रशिक्षण जो प्राप्त कर चुके हों और जो मोबाइल का इस्तेमाल करना जानती हों और जो दसवीं पास हो, उन्हीं को यह प्रशिक्षण दिया जाएगा। अब यहाँ पे जान लेते हैं कि कैसे कैसे दिया जाएगा, यानी बीस बीस समूह में दिया जाएगा प्रशिक्षण, यानी बीस बीस लोगों के समूह में प्रशिक्षण दिया जाएगा। प्रशिक्षण में केंद्र को साज सज्जा से लेकर पढ़ाने के तरीके तक पर जोर जोर दिया जाएगा। प्रशिक्षण में भाव कौशल और कहानी वाच्य पर जोर दिया जाएगा। कहानी के माध्यम से अभिव्यक्ति की सिखाई जाएगी। बीएमए और डीपीओ बीएसए और डीपीओ प्रशिक्षण की निगरानी करेंगे। कोविड नाइन्टीन के विषयों का पालन होगा। इसके लिए विस्तृत कार्यक्रम जारी किए जाएंगे और ऑनलाइन निगरानी भी की जाएगी। हफ्ते में एक दिन नो बैग डे होगा, मतलब जिसमें बच्चों को बैग लेकर नहीं आना पड़ेगा, खेल खेल में सीखेंगे सबक। उस दिन आप बस बच्चों को सिर्फ खेल खिलाया जाएगा जिसमें खेल खेल में बच्चे सबक सीखेंगे, उनको बैग लेकर नहीं आना पड़ेगा। तो सरकारी स्कूलों में विद्यार्थियों को तनाव मुक्त रखने के लिए खेल खेल में रोचक ढंग से पढ़ाई बनाने पर जोर दिया जाएगा। प्री प्राइमरी को लेकर कक्षा आठ तक के विद्यार्थियों के लिए हफ्ते में एक दिन बैग नो बैग डे होगा। उस दिन विद्यार्थी बिना बस्ता लिए स्कूल जाएंगे और खेल खेल में मनोरंजन के माध्यम से सबक सीखेंगे। तो I hope आपको खबर अच्छी लगी होगी। इस तरह की खबरें मैं और आपको लाती रहूँगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाली नोटिफिकेशन को दबा के रख लेना, ऑन करके रख लेना, ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको ज़्यादा से ज़्यादा मिले।